नमस्कार, Acharya Salil Channel में आप लोग का स्वागत है। आइए एक आवाज़ सुनते हैं जो कि ज़मीन के नीचे से आ रही है और इनमें जब ये आवाज़ आई तो आसपास का जो वातावरण था इतना डरावना हो गया कि इस आवाज़ से ही आपको पता लगेगा। ये आवाज़ आई Odisha में और कुछ मुझे लोगों ने भेजी और लोगों ने मुझे बताया कि ये शायद दूसरी आवाज़ है, इसके पहले एक दो आवाज़ और आ चुकी हैं। और इस आवाज़ को सुनने से फिर भविष्य मालिका की बात याद आ गई, क्योंकि भविष्य मालिका में इसको भैरवी की आवाज़ बोला गया है और ऐसी ही भैरवी की गर्जना होगी और ये इतनी डरावनी होगी कि हम लोग के होश उड़ जाएंगे, समझ में नहीं आएगा। और ख़ास तौर से जहाँ से ये आवाज़ निकलेगी वहाँ आसपास जो कोई होगा तो यदि किसी की हार्ट फेल से डेथ हो जाए तो आश्चर्य मत करिएगा। मुझे ये नहीं मालूम है कि ये पहली आवाज़ है, दूसरी आवाज़ है या तीसरी आवाज़ है, लेकिन ये है कि दिन के समय तीन बार आवाज़ आएंगी, ऐसा भविष्य मालिका में बोला गया है। और इसके बाद तीन बार ये आवाज़ जो होगी रात को आएगी। मुझे याद है मैंने एक बार ये आवाज़ सुनी थी अपने कानों से और काफ़ी पुरानी बात है। और उसके बाद काफ़ी समय तक मन जो था बहुत घबराया हुआ था कि ये आवाज़ कहाँ से आई। हालांकि वो आवाज़ ज़मीन के नीचे से आई थी, पृथ्वी से। ये जो आवाज़ मैंने आपको सुनाई ये भैरवी की आवाज़ है और भविष्य मालिका के अनुसार भैरवी जागृत हो चुकी हैं और इनका जागृत होना ये बता रहे हैं कि हम विश्व युद्ध की तरफ अब ये लड़ाई बढ़ रही। विश्व युद्ध की जगह मैं ये कहूँगा कि जो एक विनाश लीला, ये वर्ड सही रहेगा। और जहाँ पे हम yug parivartan की बात कर रहे हैं तो ऐसी ही ऐसी ही आवाज़ें, डरावनी आवाज़ आएंगी। और मैं आपको अगले वीडियो में ये बताऊंगा कि जिसमें कृष्ण और भैरवी का संवाद है और जिसमें भैरवी कहती हैं कि हमको अच्छा मांस खाने की इच्छा है। तो कृष्ण कहते हैं कि हम आपको कलयुग में अच्छा मांस खिलाएंगे और कलयुग के अंत में मैं आपको मनुष्य का मांस खिलाऊंगा। तो ये भविष्य मालिका में ये चीज़ लिखा हुआ है, बहुत अच्छा संवाद है, अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वापस जाते हैं इस आवाज़ में। ये मुझे नहीं मालूम कि ये किस नंबर की आवाज़ है। यदि ये तीन नम-, तीन बार ये आवाज़ हो चुकी है, एक बार तो ये हो ही गई है, तो अब आप ये मान के चलिए कि 22 मार्च 2023 के बाद अब ये आवाज़ जो होगी वो रात को आएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी 22 मार्च में लगभग लगभग देखा जाए तो 15 से 18 दिन बाकी हैं। तो आप ये मान के चलिए कि जैसे ही 22 मार्च की डेट निकली तो फिर ये आवाज़ रात को आएगी। और इनका ये कहना है कि 6 अप्रैल 2023 की रात, जिसमें एक दैवी आपदा, डिजास्टर जिसको बोलते हैं, तो ये आवाज़ तीन बार जो है अब रात को आएगी। पहली बार ये आएगी चैत्र महीना, जो कि 22 मार्च के बाद, और कहना ये है कि गुरुवार को पूर्णिमा होगी तभी आवाज़ आएगी। और ये तारीख पड़ रही है 6 अप्रैल 2023 को पहली आवाज़। इसके बाद भविष्य मालिका में कहा गया है कि दूसरी बार ये आवाज़ आएगी 2024 को चैत्र महीना मंगलवार पूर्णिमा के दिन, और ये तारीख पड़ेगी 23 अप्रैल 2024। और तीसरी बार ये आवाज़ जो आएगी, जो कि बहुत ही खतरनाक आवाज़ होगी, ये आएगी 2027 में, और उसके बाद फिर एक धूमकेतु गिरेगा। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बनाया था कि Odisha पूरा पानी के अंदर समा जाएगा, जगन्नाथपुरी, और डिजास्टर होगा। मैं आपको एक, अ, अ, कुछ और अपने बात बताना चाहता हूँ, जिसमें संजय और धृतराष्ट्र का संवाद है। और धृतराष्ट्र संजय से पूछते हैं कि हे संजय, तुम्हारे पास तो दिव्य दृष्टि है, क्या तुम अपनी दिव्य दृष्टि से बता सकते हो कि हमारी पृथ्वी देखने में कैसी है? तो संजय बताते हैं कि दो पीपल के पत्तों को जोड़ के ऐसे, और उसके सामने कुत्ते को बैठा दीजिए, ये हमारी पृथ्वी है।
तो क्या हकीकत में पृथ्वी उस समय ऐसी थी पाँच हज़ार साल पहले, कृष्ण के जाने के कुछ समय पहले जब द्वारिका समुंदर में चली गई और एक भीषण अर्थक्वेक आया और काफ़ी नुकसान हुआ, क्या हम उधर ही जा रहे हैं? क्या एक डिजास्टर होने वाला है? ये तो वक्त बताएगा। लेकिन भविष्य मालिका की बात मान लें तो भारत में बहुत सा इलाका समुंदर के अंदर जाएगा, बहुत सा इलाका समुंदर से निकल के आएगा। एक फॉलोअर ने मुझसे जानना चाहा है अमेरिका और कनाडा के बारे में। यदि मैं भविष्य मालिका की बात को रखूं तो मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से नहीं, भविष्य मालिका के हिसाब से अमेरिका और कनाडा पानी में चले जाएंगे। और ये जो विनाश लीला होगी इसमें टाइम नहीं मिलेगा कि आपको संभलने का टाइम मिलेगा। एक झटके में, जैसे कि भूकंप आते हैं तो बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें जो होती हैं वो ताश के पत्ते जैसे गिर जाती हैं, वैसे ही कुछ होगा। मैं ईश्वर से प्रार्थना करूंगा, हालांकि मैं प्रार्थना करने वाला कुछ कोई नहीं हूं, क्योंकि ये सब लिखा जा चुका है, प्रभु की लीला लिखी जा चुकी है, होनी है। और जैसा कि भविष्य मालिका के लोग कहते हैं कि होगी, तो मैं भी कह रहा हूं कि ज़रूर होगी। और देखते हैं कि तब तक हम लोग रहते हैं कि नहीं रहते हैं। नमस्कार।